वतन वतन मेरे आबाद रहे तू, मैं जहाँ रहूँ जहाँ मैं।
Hello everyone, welcome to success ek JID। और आज जिस टॉपिक के बारे में हम डिस्कस करेंगे वो है मुगलों के अधीन प्रोदेशिक विस्तार। इसमें हम चार शासकों के बारे में पढ़ेंगे। सबसे पहले अकबर, जो 1556 ईस्वी में गद्दी पर बैठा था और उनकी मृत्यु हुई थी 1605 ईस्वी में। तो सब सबसे पहला शासक है अकबर, दूसरा शासक है जहाँगीर, तीसरा शासक है शाहजहाँ और चौथा शासक है औरंगजेब। तो आइए सबसे पहले हम पढ़ते हैं अकबर के बारे में। अकबर ने 1556 ईस्वी में पानीपत के दूसरे युद्ध में विजय प्राप्त करने के साथ ही मुग़ल साम्राज्य के भारत में पुनः स्थापना की। अकबर जो है एक महत्वाकांक्षी सम्राट था, उसने मुग़ल साम्राज्य का विस्तार करने के लिए उत्तर तथा दक्षिण भारत में अनेक प्रदेशों को विजित किया। वह स्वयं कहता है कि फौज को सदैव युद्ध में व्यस्त रखना चाहिए, क्योंकि युद्ध अभ्यास के अभाव में वे सैनिक प्रमादी एवं विलासी हो जाते हैं। उसके पश्चात जहाँगीर, शाहजहाँ और औरंगजेब ने भी प्रादेशिक नीति को अपनाया। औरंगजेब के समय मुग़ल साम्राज्य की सीमाएँ उत्तर में हिमालय से लेकर दक्षिण में नर्मदा नदी तक तथा पूर्व में बंगाल से लेकर पश्चिम में अरब सागर तक फैली हुई थी। तो अब हम डिस्कस करने जा रहे हैं कि अकबर ने अपने अधीन जो विस्तार था वो कहाँ से लेकर कहाँ तक किया था। तो देखिए, अकबर ने गद्दी पर बैठते ही विजय अभियान शुरू कर दिए। उसने बैरम खां की सहायता से 1605 ईस्वी में पानीपत के दूसरे युद्ध में विजय प्राप्त की। इसके पश्चात उसने दिल्ली तथा आगरा पर अधिकार किया। पंद्रह सौ सत्तावन ईस्वी में सिकंदर सूर को मानकोट में हराया और 1560 ईस्वी तक उसने लखनऊ, बनारस, जौनपुर तथा ग्वालियर आदि प्रदेशों पर अधिकार किया। 1560 ईस्वी में सत्ता पूर्ण रूप से अपने हाथों में लेने के पश्चात अकबर ने उत्तरी तथा दक्षिण भारत में स्वतंत्र राज्यों को समाप्त करने का निर्णय लिया। तो अकबर के अधीन जो प्रादेशिक विस्तार है वो इस प्रकार है। सबसे पहले हम बात करेंगे उत्तर भारत की विजयों के बारे में। तो उत्तर भारत की विजयों में सबसे पहले जो आता है वो है मालवा की विजय।
पंद्रह सौ इकसठ ईस्वी में अकबर ने पीर मोहम्मद और आदम खां के अधीन मुगल सेनाएँ जो है आक्रमण करने के लिए मालवा पर भेज दी थी। मालवा में जो शासक राज्य जो शासक था वो था बाज बहादुर। तो 29 मार्च पंद्रह सौ इकसठ ईस्वी को सारंगपुर से तीन मील दूर युद्ध हुआ था बाज बहादुर और अकबर के बीच में। इस युद्ध में जो बाज बहादुर है वो हार गया था और खान देश की तरफ भाग गया। आदम खान ने मालवा के प्रसिद्ध दुर्ग सारंगपुर पर अधिकार कर लिया। इसके अतिरिक्त उसने राजकोष के साथ साथ जो बाज बहादुर की पत्नी थी, जिनका नाम था रानी रूपमती, उसको भी अपने कब्जे में ले लिया। परंतु रूपमती ने जो है मुगलों के हाथों अपवित्र होने के डर से अपने मान की रक्षा के लिए विष खाकर आत्महत्या कर ली। ये भी कहा जाता है कि आदम खां ने विद्रोही रुख अपनाते हुए मालवा में जितना भी धन था और जो स्त्रियां थीं उन पर अधिकार कर लिया था। अकबर ने जो है जब इस सब चीज़ की सूचना मिली उसके आदम खां के बारे में, तो उसने आदम खां को दंड देने के लिए प्रस्थान किया। भयभीत होकर जो आदम खां है उसने सारा धन अकबर को सौंप दिया। अकबर ने आदम खां को मालवा का गवर्नर नियुक्त किया। कुछ समय पश्चात अकबर ने आदम खां के स्थान पर पीर मोहम्मद को मालवा का गवर्नर बना दिया। उसी समय बाज बहादुर ने पुनः मालवा पर आक्रमण करके पीर मोहम्मद को हराकर मांडू की ओर भाग गया। अकबर ने तुरंत ही पंद्रह सौ बासठ ईस्वी में अब्दुल्ला उजबेक के अधीन मुगल सेनाएँ पुनः मालवा भेज दी। बाज बहादुर ने जल्द ही आत्मसमर्पण कर दिया। मालवा को अब मुगल साम्राज्य में मिला लिया गया था। ये थी अकबर की मालवा की विजय के बारे में। अब हम डिस्कस करेंगे नंबर दो, अकबर की गुजरात की विजय के बारे में। अकबर के समय गुजरात एक धनी प्रदेश था। राजनीतिक दृष्टि से भी गुजरात का बहुत अधिक महत्व था। वहाँ पर मुजफ्फर शाह तृतीय का शासन स्थापित था और जो मुजफ्फर शाह तृतीय था वो एक अयोग्य शासक था। अपने साम्राज्य नीति को जारी रखते हुए अकबर ने पंद्रह सौ बहत्तर ईस्वी में गुजरात के विरुद्ध अभियान किया। तो जो मानसिंह था, मानसिंह ने भी इस युद्ध में अकबर का साथ दिया। दोनों के संयुक्त सेना जैसे ही अहमदाबाद पहुँची, भय से मुजफ्फर शाह तृतीय ने अब अकबर का भव्य स्वागत किया और उसकी अधीनता जो है वो स्वीकार कर ली। इस अवसर पर इतिमाद खान ने अकबर को अहमदाबाद के खजाने की चाबियाँ सौंप दी। गुजरात पर अधिकार करने के बाद खान आजम मिर्जा को वहाँ का गवर्नर बनाया गया और स्वयं अकबर कहाँ पर लौट गया? आगरा लौट गया उसके बाद। परंतु कुछ समय के बाद वहाँ पर मुगलों के विरुद्ध जो है वो विद्रोह हो गया। अकबर ने अब्दुल रहीम खाने खाना को सेना सहित तो गुजरात गुजरात की तरफ रवाना किया और अति शीघ्र ही गुजरात को मुग़ल साम्राज्य में मिला लिया गया। उसके बाद है नंबर तीन, अकबर की गोंडवाना की विजय। गोंडवाना पर उस समय रानी दुर्गावती अपने पति की मृत्यु के पश्चात नाबालिग पुत्र वीर नारायण राव की संरक्षिका बनकर शासन चला रही थी। वीर नारायण की युवा होने पर भी राज्य की वास्तविक शक्ति किसके हाथों में थी? दुर्गावती के हाथों में, और वो एक योग्य स्त्री थी। उसने मालवा जैसे पड़ोसी राज्यों को पराजित करके इससे धन लिया था। अकबर ने पंद्रह सौ चौंसठ ईस्वी में आसफ खां को पचास हजार सैनिकों सहित गोंडवाना पर आक्रमण करने के लिए भेज दिया। रानी दुर्गावती ने भी बीस हजार घुड़सवारों और सौ हाथियों सहित मुगल सेना का सामना किया। रानी ने स्वयं युद्ध का संचालन किया। उसने मुगलों पर जोरदार विरोध किया। मुगलों ने मुगलों के हमले में उसका पुत्र जो था वीर नारायण, वो भी घायल होकर रण क्षेत्र से हट गया था, लेकिन जो रानी दुर्गावती थी वो युद्ध के मैदान में डटी रही। अंत में दो तीर रानी दुर्गावती को लग गए थे और वो घायल हो गई और अपने आत्मसम्मान की रक्षा करते हुए उसने अपने कटार से आत्महत्या कर ली। इसके पश्चात उसका पुत्र जो वीर नारायण था वो युद्ध के मैदान में काम आया। इस प्रकार गोंडवाना को मुग़ल साम्राज्य में मिला लिया गया। नंबर चार है फिर चित्तौड़ की विजय। गोंडवाना की विजय के पश्चात अकबर ने चित्तौड़ को विजय करने का निश्चय किया। उस समय चित्तौड़ अथवा मेवाड़ पर मेवाड़ पर राणा उदय सिंह शासन करता था। अकबर ने उसे अधीनता स्वीकार करने को कहा, लेकिन उसने मना कर दिया। वैसे भी मेवाड़ पर अधिकार किए बिना अकबर को पूरे उत्तरी सम्राट का सम्राट, उत्तरी भारत का सम्राट नहीं माना जा सकता था। उदय सिंह ने मालवा के शासक बाज बहादुर को, जो मुगलों का शत्रु था, अपने राज्य में शरण दी थी। इन्हीं कारणों से अकबर ने पंद्रह सौ सड़सठ ईस्वी को चित्तौड़ के दुर्ग का घेरा डाल दिया। राजपूत सरदारों के परामर्श से उदय सिंह पहाड़ियों में चला गया और चित्तौड़ की रक्षा का भार जयमल और फत्ता के हाथों में सौंप गया। राजपूतों ने मुगल सेना का पूरे जोश से विरोध किया। चित्तौड़ के किले की दीवारें इतनी मजबूत थी कि इन्हें मुगलों के लिए तोड़कर अंदर जाना बहुत कठिन था। राजपूतों के हाथों दिन प्रतिदिन मुगल सेना को हानि हो रही थी। इसी समय अकबर ने प्रण लिया था कि अगर उसका चित्तौड़ पर अधिकार हो गया तो वह अजमेर में स्थित मोइनुद्दीन चिश्ती की दरगाह पर पैदल यात्रा करेगा। सत्रह दिसंबर पंद्रह सौ सड़सठ को मुगलों ने बारूद के एक ढेर को आग लगा दी, जिससे किले की दीवार कई जगह से टूट गई, परंतु जयमल और फत्ता ने किले की दीवारें तुरंत बना दी।
तेईस फरवरी पंद्रह सौ अड़सठ को जयमल अकबर की गोली का निशाना बन गया। चौबीस फरवरी पंद्रह सौ अड़सठ को आठ हजार राजपूतों ने मुगलों पर हमला बोल दिया। जयमल की मृत्यु के पश्चात फत्ता ने युद्ध की कमान संभाली, परंतु वह भी वीरगति को प्राप्त हो गया। काफी मुश्किलों के पश्चात चित्तौड़ पर अकबर का अधिकार हुआ। अकबर जयमल तथा फत्ता की वीरता से इतना प्रभावित हुआ कि उसने आगरा के किले के द्वार पर इनकी मूर्ति स्थापित करा दी। उदय सिंह की मृत्यु के पश्चात राजा प्रताप मेवाड़ का शासक बना। उसने भी मुगलों की अधीनता स्वीकार नहीं की। परिणाम स्वरूप 18 जून पंद्रह सौ छिहत्तर को मुगलों तथा राजपूतों के बीच हल्दी घाटी का युद्ध लड़ा गया, जिसमें राजपूत हार गए थे। इसके बाद है नंबर पाँच, रणथंभौर की विजय। दिसंबर पंद्रह सौ उनहत्तर को अकबर ने रणथंभौर के दुर्ग पर आक्रमण किया। वहां पर सुरजन राय हांडा शासन करता था। उसने बड़ी वीरता से शत्रुओं का सामना किया, परंतु अति शीघ्र ही सुरजन राय ने मुगलों से संधि की बात चलाई। इसके लिए उसने अपने पुत्र को अकबर के पास भेजा। इसके बाद वह स्वयं अकबर की सेवा में उपस्थित हुआ। अकबर ने उसे आरंभ में गढ़कटंगा का किलेदार और बाद में बनारस तथा चुनार का सूबेदार नियुक्त किया। रणथंभौर पर मुगलों का अधिकार हो गया। फिर नंबर छः हमारे पास है कालिंजर की विजय। अकबर ने पंद्रह सौ उनहत्तर ईस्वी में मजून खां की अधीनता में मुगल सेना कालिंजर पर आक्रमण करने के लिए भेजी। उस समय रामचंद्र कालिंजर का शासक था। चित्तौड़ तथा रणथंभौर के पतन से वह घबरा गया था। उसने अकबर के समक्ष हथियार डाल दिए और उसकी अधीनता स्वीकार कर ली। मजून खां को कालिंजर के किले का किलेदार नियुक्त कर दिया गया। इस प्रकार कालिंजर पर भी मुगलों का अधिकार हो गया। फिर नंबर सात है हमारे पास अकबर की जोधपुर तथा बीकानेर की विजय। चित्तौड़, रणथंभौर और कालिंजर, इनकी विजय से घबरा कर जो जोधपुर का शासक था मूलदेव और बीकानेर का शासक था कल्याणमल, उन्होंने अकबर की अधीनता स्वीकार कर ली। तो इस अवसर पर जो बीकानेर का शासक था उसने अपनी पुत्री का विवाह अकबर से कर दिया। जैसलमेर का शासक था रावल हर राय, उसने भी अकबर की अधीनता स्वीकार करते हुए अपनी पुत्री का विवाह जो है वो सम्राट के साथ कर दिया गया। नंबर आठ है हमारे पास है बंगाल की विजय।
बंगाल भी अकबर के समय एक धनी प्रदेश था। उसके शासक यानी कि बंगाल का शासक सुलेमान किर्रानी के मुगल सम्राट के साथ मधुर संबंध थे, लेकिन पंद्रह सौ बहत्तर ईस्वी में सुलेमान की मृत्यु हो गई और उसके स्थान पर यानी कि सुलेमान के स्थान पर जो शासक बैठा था वो था दाऊद। वो जो है बंगाल की गद्दी पर बैठा था, बैठ गया अपने पिता की मृत्यु के पश्चात। उसने अकबर की अधीनता जो स्वीकार करने से इनकार कर दिया और पटना तक के एक क्षेत्र पर अधिकार कर लिया। किसने? दाऊद ने। अकबर ने टोडरमल और मुनीम खां के अधीन मुगल सेना बंगाल भेज दी। उसने दाऊद को टकरोई में पराजित कर दिया और हाजीपुर तथा पटना पर अधिकार कर लिया। किसने किया था? टोडरमल और मुनीम खां ने। दाऊद ने पराजित होकर अकबर की अधीनता स्वीकार कर ली, लेकिन इसके बाद कुछ समय बाद जो दाऊद था उसने पुनः विद्रोह कर दिया। अकबर के सेनापति अब्दुल्ला ने दाऊद को मौत के घाट उतार दिया और बंगाल को किसमें मिला लिया? मुग़ल साम्राज्य में मिला लिया। फिर है नंबर नौ हमारे पास काबुल तथा कंधार की विजय। पंद्रह सौ इक्यासी ईस्वी में अकबर ने मुगल सेना काबुल पर अधिकार करने के लिए भेजी थी। काबुल में अकबर का सौतेला भाई हाकिम मिर्जा जो हो शासन करता था और वो क्या एक विद्रोही था। जैसे ही मुगल सेना काबुल पहुँची उसने अकबर की अधीनता स्वीकार कर ली। किसने? अकबर के सौतेले भाई हाकिम मिर्जा ने। उसकी मृत्यु के पश्चात पंद्रह सौ पिचासी ईस्वी में काबुल को मुग़ल साम्राज्य में मिला लिया गया और इसके बाद जो ईरान के शाह से कंधार वो भी मुगलों ने प्राप्त कर लिया। इस प्रकार उत्तर पश्चिम भारत पर मुगलों का अधिकार हो गया। फिर नंबर दस है हमारे पास कश्मीर और सिंध की विजय। अकबर ने पंद्रह सौ छियासी में राजा भगवान दास के नेतृत्व में एक सेना कश्मीर के शासक यूसुफ खां के विरुद्ध भेजी थी। यूसुफ खां ने अकबर की अधीनता स्वीकार कर ली, लेकिन उसका पुत्र था यूसुफ खां का पुत्र जो कश्मीर का शासक था, उसका पुत्र था याकूब, उसने अकबर के खिलाफ विद्रोह कर दिया। अकबर ने कासिम खां को उसके विरुद्ध भेजा। किसके विरुद्ध? यूसुफ खां के पुत्र याकूब के विरुद्ध कासिम खां को भेजा था अकबर ने। कासिम खां ने पंद्रह सौ सतासी ईस्वी में याकूब को हराकर कश्मीर को मुग़ल साम्राज्य में मिला लिया। इसके पश्चात अब्दुल रहीम खान खाना इनके अधीनता में मुगलों ने सिंध के शासक जानीबे को पराजित कर सिंध पर अधिकार कर लिया। ये थी हमारे पास उत्तर भारत की विजय अकबर की। अब हम पढ़ेंगे अकबर के दक्षिण भारत की विजयों के बारे में, जिसमें सबसे पहली है हमारे पास अहमदनगर की विजय।
उत्तरी भारत पर अधिकार करने के पश्चात अकबर ने अपना ध्यान दक्षिण भारत की ओर लगाया। इसके लिए सर्वप्रथम उसने अहमदनगर पर आक्रमण करने का आदेश दिया। सौभाग्य से उस समय अहमदनगर में अव्यवस्था फैली हुई थी और इसका अकबर ने भरपूर फायदा उठाया था। तेरह अप्रैल पंद्रह सौ चौरानवे में बुरहान निजाम शाह की मृत्यु के पश्चात उसका पुत्र इब्राहिम गद्दी पर बैठा, लेकिन वो बीजापुर के विरुद्ध लड़ता मारा गया। उसकी मृत्यु के पश्चात अहमदनगर में सत्ता प्राप्ति के लिए संघर्ष छिड़ गया। चांद बीबी ने इब्राहिम के पुत्र बहादुर को गद्दी पर बैठा दिया। दूसरी ओर मियाँ मंजू अहमद को गद्दी पर, मियाँ जो मंजू था वो अहमद को गद्दी पर बैठाना चाहता था। निराश होकर मंजू ने राजकुमार मुराद और अब्दुल रहीम खाने खाना को अहमदनगर पर आक्रमण करने के लिए आमंत्रित किया। 18 दिसंबर पंद्रह सौ पचानवे ईस्वी को मुगलों ने अहमदनगर का घेरा डाल दिया। तीन महीने के घेरे के बाद भी मुगल अहमदनगर के दुर्ग पर विजय प्राप्त नहीं कर सके। जैसे चांद बीबी को मंजू खां के सत्तर हजार सैनिकों सहित आने की सूचना मिली, उसने 20 मार्च पंद्रह सौ छियानवे ईस्वी को संधि कर ली। लेकिन इसके कुछ समय बाद पुनः युद्ध छिड़ गया। इस युद्ध में चांद बीबी को मौत के घाट उतार दिया गया। अकबर ने मुराद के स्थान पर राजकुमार दनियाल तथा अब्दुल फजल को अहमदनगर भेजा। मुगलों ने अगस्त सोलह सौ ईस्वी में अहमदनगर के शासक बहादुर निजाम शाह को कैद कर लिया और इस प्रकार अहमदनगर पर मुगलों का अधिकार हो गया। नंबर दो है खानदेश की विजय। पंद्रह सौ पचानवे ईस्वी में खानदेश का शासक था अली खां। उसने अकबर की अधीनता मान ली थी और हर वर्ष कर देना भी मंजूर यानी स्वीकार कर लिया था। लेकिन पंद्रह सौ निन्यानवे ईस्वी में अली खां अहमदनगर में युद्ध करता हुआ मारा गया। इसके बाद मीरन बहादुर खानदेश का शासक बना। उसने अकबर की अधीनता स्वीकार करने से मना कर दिया। अकबर ने तुरंत खानदेश पर प्रस्थान किया और बुरहानपुर पर अधिकार कर लिया। असीरगढ़ के शक्तिशाली दुर्ग पर सोलह सौ ईस्वी में अकबर ने घेरा डाल दिया। मीरन बहादुर ने दुर्ग के भीतर से ही मुगल सेनाओं का छह मास तक सामना किया, यानी कि छह महीने तक उनका सामना किया। असीरगढ़ के दुर्ग को अजय देखकर अकबर ने चालाकी से काम लिया। उसने घूस देकर जो खानदेश के सैनिक थे उनको अपनी तरफ मिला लिया और मुगलों के मीरन बहादुर को बंदी बना लिया और चार हजार अशरफियाँ पेंशन नियत करके उसे ग्वालियर के किले में बंद कर दिया। सोलह सौ पाँच ईस्वी में अकबर की मृत्यु हो गई। तो इन सब घटनाओं, ये जो उसकी विजयों का एक जो मतलब जो उसकी विजय की प्रोसेस थी वो हमने डिस्कस की। तो इतनी विजयों के आधार पर हम कह सकते हैं कि अकबर जो है कि महत्वाकांक्षी सम्राट था। उसने उत्तर और दक्षिण भारत पर विजय प्राप्त करके राजनीतिक एकता जो है वो स्थापित की थी। उसके बाद हम डिस्कस करेंगे जो बचा हुआ है मुगल मुग़ल साम्राज्य का विस्तार। 1605 में अकबर की मृत्यु हो गई तो 1605 से लेकर 1707 ईस्वी ईस्वी तक जो मुग़ल साम्राज्य बचा है उसमें हम तीन शासकों के बारे में पढ़ेंगे। पहला है हमारे पास है जहाँगीर, जिसने 1605 से लेकर 1627 तक शासन किया। नंबर दो फिर उसके बाद है शाहजहाँ, जिसने 1627 से लेकर सोलह तक शासन किया। फिर है औरंगजेब, जिसने सोलह से लेकर 1707 ईस्वी तक शासन किया। तो सबसे पहले हम डिस्कस करते हैं आइए जहाँगीर के बारे में। 1605 ईस्वी में अकबर की मृत्यु के पश्चात उसका पुत्र सलीम जहाँगीर के नाम से गद्दी पर बैठा। पुत्र क्या था? पुत्र का नाम क्या था? सलीम। और गद्दी पर बैठा किस नाम से? जहाँगीर के नाम से। उसका पुत्र नूरुद्दीन मोहम्मद जहाँगीर था। उसने 1605 ईस्वी से 1607 ईस्वी तक शासन किया। उसने भी अपने पिता के साम्राज्य विस्तार की नीति को अपनाया। और अब तो आइए जहाँगीर के अधीन जो मुग़ल साम्राज्य का विस्तार था वो देखते हैं। सबसे पहले हमारे पास मेवाड़ की अधीनता। अकबर ने पंद्रह सौ सड़सठ से पंद्रह सौ छिहत्तर ईस्वी तक मेवाड़ का अभियान किया था, लेकिन मेवाड़ पर अधिकार करने में सफल नहीं हुआ था। गद्दी पर बैठते ही जहाँगीर ने भी मेवाड़ को जीतने का निर्णय लिया। उसके समय राजा अमर सिंह मेवाड़ का शासक था। जहाँगीर ने कई आरंभिक अभियान 1606 से लेकर 1613 ईस्वी के बीच मेवाड़ के विरुद्ध भेजे, लेकिन सब में उसको असफलता प्राप्त हुई। फिर 1614 से 1615 ईस्वी में जहाँगीर ने मेवाड़ को अधीन करने के लिए शाहजादा खुर्रम की अधीनता में सेना भेजी। खुर्रम ने मेवाड़ को जैसे मानो कि उजाड़ कर रख दिया था। राणा अमर सिंह ने 1615 ईस्वी में मुगलों की अधीनता स्वीकार कर ली। दोनों पक्षों में संधि हुई। तो इस घटना पर बेनी प्रसाद जी वो ये कहते हैं उनके अनुसार कि सम्राट जहाँगीर ने पराजित शत्रु के विरुद्ध जो अत्यंत सद्भावना का व्यवहार किया, उसकी जितना भी प्रशंसा की जाए वो कम है। उसने मेवाड़ के आंतरिक मामलों में कभी हस्तक्षेप कभी भी जो है आंतरिक मामलों जो कभी भी दखल अंदाजी नहीं की। राणा के स्वाभिमान की भावना का पूरा आदर किया। उसने मुगल दरबार में उपस्थित होने पर कभी मजबूर नहीं किया और न ही उसे वैवाहिक संबंध स्थापित करने की मांग की। जहाँगीर ने राणा के पुत्र करण सिंह को पाँच हजार जात और पाँच हजार सवार का मनसबदार बना दिया। उसके बाद है हमारे पास कि कांगड़ा की विजय नंबर दो। जहाँगीर से पूर्व अकबर ने भी कांगड़ा को जीतने का प्रयास किया था, लेकिन वो सफल नहीं हुआ था। कौन? अकबर सफल नहीं हुआ। जहाँगीर ने पंजाब के गवर्नर मुर्तजा खां को कांगड़ा के दुर्ग पर अधिकार करने के लिए भेजा, परंतु सफलता नहीं मिली। 1619 ईस्वी में खुर्रम को कांगड़ा पर आक्रमण करने के लिए भेज दिया गया। चौदह महीने के घेरे के बाद कांगड़ा के दुर्ग पर मुगलों ने अधिकार कर लिया। फिर नंबर तीन है किश्तवाड़ और कंधार का छीनना। देखिए, जहाँगीर ने कश्मीर में स्थित किश्तवाड़ पर आक्रमण करने के लिए कश्मीर के गवर्नर दिलावर खां को आदेश दिया। उसने किश्तवाड़ के शासक को बंदी बनाकर शाही दरबार में भेज दिया। 1622 ईस्वी में मुगलों ने किश्तवाड़ पर अधिकार कर लिया। अकबर ने कंधार पर अधिकार किया था, लेकिन जहाँगीर के समय कंधार पर अधिकार बनाए रखने के लिए बहुत ज़्यादा संघर्ष करना पड़ा था। 1606 ईस्वी में ईरान के शासक ने कंधार पर आक्रमण कर दिया था। मुगल सेनापति शाहबेग ने ईरानियों का डटकर सामना किया। इसी बीच जहाँगीर ने शाहजहां की सहायता के लिए अतिरिक्त सेना भेज दी। ईरानी मुगल सेना को देखकर घबरा गए। यही कारण था शाह अब्बास ने की संधि कर ली, लेकिन यह संधि स्थायी सिद्ध नहीं हुई। 1622 ईस्वी में ईरानियों ने कंधार पर अचानक आक्रमण कर दिया। जहाँगीर ने सूचना मिलते ही राजकुमार खुर्रम यानी कि शाहजहां को कंधार की ओर भेजने का आदेश दिया, परंतु खुर्रम ने कंधार जाने से इनकार कर दिया। अब सम्राट ने शहरयार के नेतृत्व में मुगल सेना कंधार भेजी, जो कि कायर और अयोग्य था। परिणाम स्वरूप ईरानियों ने कंधार पर अधिकार कर लिया। इसके बाद हम जहाँगीर के दक्षिण विजयों के बारे में डिस्कस करेंगे। जहाँगीर के अपने पिता की नीति पर चलते हुए दक्षिण भारत पर विजय प्राप्त करने के लिए अनेक अभियान भेजे। उसके समय मलिक अंबर ने अहमदनगर में अपनी स्वतंत्रता धारण कर ली थी। 1608 ईस्वी से 1616 ईस्वी तक जहाँगीर ने खाने खाना तथा खान जहां की अधीनता में अनेक अभियान अहमदनगर में भेजे।
लेकिन मालिक अंबर ने सभी अभियानों को असफल बना दिया था। 1617 ईस्वी में राजकुमार खुर्रम के अधीन मुगल सेना अहमदनगर पर अधिकार करने के लिए भेजी। स्वयं सम्राट ने भी खुर्रम की सहायता के लिए मांडू में डेरे डाल दी, डेरे डाल दिए। अब खुर्रम ने अहमदनगर में आतंक मचाना आरंभ कर दिया। मुगलों की शक्ति को देखकर मलिक अंबर ने खुर्रम से समझौता कर लिया। उसने अहमदनगर, बालाघाट के दुर्ग और पंद्रह लाख रुपए मुगलों को दिए। उसने मुगल सम्राट की सर्वस्वता स्वीकार की, लेकिन 1620 ईस्वी तक बीजापुर तथा गोलकुंडा के शासकों की सहायता से मलिक अंबर ने अपने खोए हुए प्रदेश पुनः मुगलों से छीन लिए थे। तो ये था जहाँगीर के अधीन प्रोदेशिक विस्तार। अब हम पढ़ेंगे कि शाहजहाँ के अधीन प्रोदेशिक विस्तार। जहाँगीर की मृत्यु के पश्चात सोलह ईस्वी में उसका पुत्र खुर्रम गद्दी पर बैठा। उसे भारत के इतिहास में शाहजहाँ के नाम से जाना जाता है। उसने भारत पर सोलह ईस्वी तक शासन किया। उसने अपने तीस वर्ष के शासनकाल में मुग़ल साम्राज्य को विशालता, स्थिरता के साथ साथ सुरक्षा भी प्रदान की। उसके गद्दी संभालते ही जुझार सिंह बुंदेला तथा खान जहाँ लोधी ने विद्रोह कर दिए थे, लेकिन शाहजहाँ ने इन विद्रोह को बड़ी आसानी से दबा दिया था। शाहजहाँ के अधीन मुग़ल साम्राज्य का विस्तार आइए देखते हैं, जिसमें सबसे पहले हमारे पास है छोटे तिब्बत की विजय। वैसे तो शाहजहाँ को एक विशाल साम्राज्य उत्तराधिकार के रूप में प्राप्त हुआ था, लेकिन फिर भी उसने अपने विजय अभियान जारी रखे। उसने सोलह ईस्वी में लुप्त तिब्बत यानी कि बल्तिस्तान पर आक्रमण करने के लिए सेना भेजी। छोटे तिब्बत का शासक अब्दाल मुगलों के शत्रु कश्मीर के चक्कों को आश्रय देता था। मुगल गवर्नर ज़फ़र खां के कहने पर अब्दाल ने मुगल सम्राट की अधीनता स्वीकार कर ली थी, परंतु कुछ समय बाद ही विद्रोह कर दिया था। शाहजहां ने छोटे तिब्बत पर ज़फ़र खां को आक्रमण करने का आदेश दिया। उसने सोलह ईस्वी में अब्दाल को हराकर मुगल सम्राट की अधीनता स्वीकार करने को मजबूर कर दिया। उसने मुगल सम्राट को 10 लाख रुपए भी प्रदान किए। उसके बाद है नंबर दो, भील तथा गोंड जनजातियों की विजय। शाहजहां ने 1632 ईस्वी में मांगला मालवा की भील जनजाति तथा सोलह से चौवालीस में गोंडवाना की मारवी गोंड जाति को पराजित किया। ये जातियाँ उपद्रव मचा रही थी। इन, इनके पराजित हो जाने से मालवा तथा गोंडवाना में शांति स्थापित हो गई थी। नंबर तीन, बुंदेलखंड की अधीनता। सोलह से सोलह ईस्वी में अब्दुल खां और बहादुर खां के नेतृत्व में मुगल सेनाओं ने बुंदेलखंड की विद्रोही शासक चंपत राय को पराजित किया। उसमें शाहजहां की अधीनता स्वीकार कर ली थी।
नंबर चार है कुमाऊं तथा श्रीनगर की अधीनता। 1635 ईस्वी में शाहजहां ने कांगड़ा के फौजदार नजाबत खां को श्रीनगर पर आक्रमण करने के लिए भेजा, लेकिन वह असफल रहा। सोलह ईस्वी में खलीलुल्लाह तथा मीर आतिश कासिम को सेनापति बनाकर कुमाऊं तथा श्रीनगर भेजा। उन्होंने कुमाऊं तथा श्रीनगर के राजाओं को पराजित कर दिया। फिर नंबर पाँच है कामरूप तथा आसाम पर आक्रमण। सोलह सौ अट्ठावन ईस्वी में शाहजहां ने कामरूप तथा आसाम के शासक को पराजित किया। वहां के शासक बली नारायण ने मुगल सम्राट की अधीनता स्वीकार कर ली थी। नंबर छः है पुर्तगालियों से युद्ध। 1632 ईस्वी में शाहजहां ने आसिम खां को पुर्तगालियों पर आक्रमण करने का आदेश दिया। साढ़े तीन महीनों की घेराबंदी के पश्चात पुर्तगालियों ने हार मान ली। जिन लोगों ने इस्लाम ग्रहण कर लिया था, उनको छोड़ दिया गया। इस युद्ध में हजारों स्त्री पुरुष मारे गए और चौवालीस सौ पुर्तगालियों को कैद कर लिया गया था। नंबर सात है दक्षिण विजय। शाहजहां के आदेश पर महाबत खान ने 1633 ईस्वी में अहमदनगर के निजाम शाही राज्य पर आक्रमण किया। मुगलों ने अहमदनगर का घेरा डाल दिया। मलिक अंबर के पुत्र फतेह खां ने एक लाख पचास हजार रुपये के बदले दुर्ग तथा समस्त युद्ध सामग्री मुगलों के हवाले कर दी। इस प्रकार तीन मास के घेरे के पश्चात अहमदनगर पर मुगलों का अधिकार हो गया। निजाम शाह हुसैन को बंदी बनाकर ग्वालियर भेज दिया गया। 1636 ईस्वी में शाहजहां ने बीजापुर तथा गोलकुंडा के शासकों को पत्र भेजकर अधीनता स्वीकार करने को कहा। गोलकुंडा के शासक अब्दुल्ला कुतुब शाह ने मुगल सम्राट की अधीनता स्वीकार कर ली तथा साठ हजार रुपये वार्षिक देने स्वीकार किए। इसके पश्चात बीजापुर के शासक आदिल शाह ने भी मुगलों की अधीनता स्वीकार की तथा बीस तथा बीस लाख रुपए वार्षिक कर के रूप में देना भी स्वीकार किया। उसके बाद है औरंगजेब के अधीन प्रोदेशिक विस्तार। मोइनुद्दीन मोहम्मद औरंगजेब आलमगीर 21 जुलाई सोलह सौ अट्ठावन ईस्वी में दिल्ली के गद्दी पर बैठा। उसने 1707 ईस्वी तक शासन किया। उसके अधीन मुग़ल साम्राज्य का विस्तार इस प्रकार है। नंबर एक पे है कूच बिहार की विजय। औरंगजेब ने जून 1660 ईस्वी में मीर जुमला को कूच बिहार पर आक्रमण करने के लिए भेजा। मीर जुमला के कूच बिहार पहुंचते ही वहां का शासक भाग गया। कूच बिहार पर बिना युद्ध के मुगलों का अधिकार हो गया। नंबर दो है आसाम की विजय।
कूच बहार बिहार की विजय के पश्चात मीर जुमला ने आसाम की ओर प्रस्थान किया। उसने अहोम राज्य की राजधानी गढ़गांव को गढ़गांव का घेरा डाल दिया, परंतु वहां के शासक जयध्वज ने शीघ्र ही मुगलों की अधीनता मान ली। लगभग चार वर्षों चार वर्षों के पश्चात आसाम के नव शासक चक्रध्वज ने स्वतंत्रता धारण कर गुवाहाटी पर अधिकार कर लिया, परंतु सोलह सौ नवासी ईस्वी में मुगलों ने आसाम पर आधिपत्य स्थापित कर लिया। इसके पश्चात सोलह सौ इक्यासी ईस्वी में आसाम पुनः स्वतंत्र हो गया। फिर नंबर तीन है चिटगांव की विजय। छब्बीस जनवरी सोलह सौ छियासठ ईस्वी को मुगलों ने चिटगांव के दुर्ग पर भी शानदार विजय प्राप्त की। औरंगजेब ने चिटगांव का नाम इस्लामाबाद रख दिया। नंबर चार है उत्तर पश्चिमी सीमा के कबीलों का दमन। औरंगजेब ने यूसुफ यूसुफजाई जातियों को पराजित करने के लिए शमशेर खां और अमीन खां की अधीनता में मुगल सेना भेजी। मुगल सेनाओं ने सोलह सौ सड़सठ ईस्वी में यूसुफजाइयों को हरा दिया और लगभग 300 लोगों को बंदी बना लिया। इसके पश्चात सोलह सौ बहत्तर ईस्वी में एकमल खां के नेतृत्व में अफरीदी कबीले के लोगों ने उत्तर पश्चिमी सीमांत प्रदेशों में उत्पात मचाना आरंभ कर दिया। मोहम्मद अमीन खां के नेतृत्व में मुगलों ने अफरीदियों को हरा दिया। अमीन खां जान बचाकर पेशावर की ओर भाग गया। सोलह सौ चौहत्तर ईस्वी में मुगलों ने खटक जाति पर विजय प्राप्त करके उत्तर पश्चिमी भारत में शांति स्थापित की। यद्यपि इन युद्धों में मुगल सेना को काफ़ी हानि उठानी पड़ी थी। नंबर पाँच है मारवाड़ तथा मेवाड़ पर आक्रमण। सोलह सौ अठहत्तर ईस्वी में जसवंत सिंह की मृत्यु के पश्चात खान जहाज बहादुर के नेतृत्व से मुगलों ने मारवाड़ पर आक्रमण कर दिया और जसवंत सिंह की दो विधवाओं तथा नाबालिग पुत्र अजीत सिंह को कैद कर लिया। राजपूतों ने दुर्गादास राठौर के नेतृत्व में अजीत सिंह को मुगलों की कैद से छुड़ा लिया। सोलह सौ उनासी ईस्वी को राजकुमार अकबर ने मारवाड़ पर आक्रमण कर दिया। मुगल चाहकर भी मारवाड़ पर आधिपत्य स्थापित नहीं कर सके। सत्रह सौ सात ईस्वी में मुगलों ने अजीत सिंह को स्वतंत्र राजा मान लिया। मारवाड़ के पश्चात औरंगजेब ने मेवाड़ पर आक्रमण किया। मेवाड़ के शासक जयसिंह ने मारवाड़ की सहायता से मुगलों का विद्रोह किया विरोध किया। राजकुमार अकबर के विद्रोह के परिणाम स्वरूप मुगलों ने 24 जून सोलह सौ इक्यासी ईस्वी को उदयपुर में राजपूतों से संधि कर ली। फिर है नंबर छः, दक्षिण भारत की विजय। अपने पूर्वजों की नीति पर चलते हुए सोलह सौ पचासी ईस्वी में औरंगजेब ने राजकुमार आजम को बीजापुर पर आक्रमण करने का आदेश दिया। 12 सितंबर सोलह सौ छियासी ईस्वी को सत्रह मास के घेरे के पश्चात मुगल सेना ने सुल्तान सिकंदर को कैद कर लिया और बीजापुर को मुगल साम्राज्य में मिला लिया।
बीजापुर की विजय के पश्चात सात फरवरी सोलह सौ सतासी ईस्वी को मुगलों ने गोलकुंडा की घेराबंदी शुरू कर दी। गोलकुंडा के एक पठान सरदार अब्दुल्ला पानी ने रिश्वत लेकर 2 अक्टूबर सोलह सौ सतासी ईस्वी में दुर्ग के पूर्वी द्वार खोल दिए। मुगलों ने गोलकुंडा के सुल्तान अब्दुल हसन को बंदी बना लिया। इस प्रकार गोलकुंडा पर मुगलों का आधिपत्य हो गया। नंबर सात है शिवाजी के विरुद्ध अभियान। 1660 ईस्वी तक शिवाजी ने दक्षिण भारतीय अनेक प्रदेशों को जीत लिया था। शिवाजी की बढ़ती हुई शक्ति को समाप्त करने के लिए औरंगजेब ने जयसिंह को मुगल सेना का सेनापति बनाकर महाराष्ट्र भेजा। उसने शिवाजी को पराजित कर सोलह सौ पैंसठ ईस्वी में पुरंदर की संधि करने पर मजबूर कर दिया। शिवाजी ने मुगलों को तेईस किले प्रदान किए। सोलह सौ छियासठ ईस्वी में शिवाजी और उनका पुत्र संभाजी मुगल दरबार में उपस्थित हुए। वे औरंगजेब द्वारा मुगल कारागार में डाल दिए गए, परंतु वे मुगलों के कैद से निकलकर सुरक्षित महाराष्ट्र चले गए। सोलह सौ चौहत्तर ईस्वी में रायगढ़ में शिवाजी का राज्यारोहण बड़ी धूमधाम से मनाया गया। औरंगजेब 1707 ईस्वी तक मराठों से लड़ता रहा, इसके बावजूद भी उसे पूर्ण सफलता प्राप्त नहीं हुई। तो अभी इनसे निष्कर्ष क्या निकलता है? अकबर, जहांगीर, शाहजहां और औरंगजेब, इन सब की विजयों के बारे में, इनके साम्राज्य विस्तार के बारे में पढ़ा। तो देखिए, हम देखते हैं कि जहांगीर, शाहजहां, औरंगजेब के अधीन मुग़ल साम्राज्य दूर दूर तक फैला गया, फैल, फैला हुआ था। हालांकि उत्तर पश्चिम तथा दक्षिण भारत में मुगलों को काफ़ी हानि उठानी पड़ी थी। दक्षिण भारत की विजय तो मुगलों के पतन का मुख्य कारण बनी थी। सो ये थी मुगलों के अधीन प्रोदेशिक विस्तार की कंप्लीट डिटेल। तो आज का लेक्चर यहीं पे समाप्त होता है। Thanks for watching and keep supporting. जय हिंद।
वतन वतन मेरे आबाद रहे तू। मैं जहाँ रहूँ जहाँ।